और इनफैक्ट अब आप लोग ये इवन odd पॉलिसी स्क्रैप करेंगे आज अभी। सॉरी मैं कुछ समझा नहीं। आपको ऑफ़िस टाइम से पहुँचना होता है तो आप क्या करते हैं राठौर साहब? आप मेट्रो से नहीं, गाड़ी से जाते हैं। ये पुलिस कॉप्स मेरा चालान कर रहे थे और आज मैं अपने घर टाइम से पहुँचना चाहता हूँ। तुम? तुम हो कौन? मैं वो हूँ जो आज बस और ट्रेन में चढ़ने से डरता है। मैं वो हूँ जो जाम में फंस जाता है तो उसके बॉस को लगता है बहाने बना रहा है। पता नहीं आएगा या नहीं। हर आधे घंटे बाद फ़ोन करता है कि जाम खुला के नहीं, गुड़गांव पहुँचा के नहीं। दरअसल वो ये पूछना चाहता है कि तनख्वाह काटूं के नहीं। मैं वो हूँ जो कभी वसंत विहार पे फंसता है, कभी धौला कुआँ पे। मैं वो हूँ जो ज़िंदगी दाव पे रख के सिग्नल जंप करता है, और मैं वो भी हूँ जो अचानक स्पीड बढ़ाने और ब्रेक लगाने से घबराता है। ओवरटेक करने के लिए हॉर्न देता है तो सोचता है कि हॉर्न का वॉल्यूम कितना रखूँ। कहीं हॉर्न से फ्रस्ट्रेट होके मुझे गोली ना मार दे। झगड़ा कैसा भी हो, हमेशा पिलता मैं ही हूँ। आईटीओ की भीड़ तो देखी होगी ना आपने? उसमें से कोई एक गाड़ी चुन लीजिए। मैं वो हूँ। I am just the stupid common man fighting to reach his house
आज अचानक ये स्टूपिड कॉमन मैन टाइम से कैसे पहुँच गया? वो भी छह बजे अपनी गाड़ी के साथ।
क्यों? पहुँच गया तो तकलीफ़ हो रही है? आठ बजे तक इवन odd के चक्कर में ऑफ़िस में पड़े रहना चाहिए था मुझे। और ये अचानक नहीं पहुँचा राठौर साहब। यूँ समझ लीजिए कि दो बजे ही निकल गया था। घर जल्दी पहुँचने के चक्कर में क्लाइंट कॉल मिस हो गया, लेकिन हाँ घर आए, टाइम से आए। ये फालतू का डिसीज़न आज ही रिवर्स होगा। ये पॉलिसी ही क्यों? और भी तो है। मैंने लॉटरी निकाली, इस पॉलिसी का नाम निकला है।
तुम ये कह रहे हो कि अगर हमने इस एक डिसीज़न को नहीं बदला तो ना जाने कितने बेगुनाहों को तुम जाम में फंसा दोगे।
अरे वो लोग तो वैसे भी फंसेंगे, राठौर साहब, आज नहीं तो कल। और केजरीवाल जैसे लीडर ही फंसाएँगे उन्हें। पिछली बार कार फ्री डे पे फंसाया था, इस बार इवन odd में फंसाएँगे। और जब तक फंसाते रहेंगे, जब तक हम इनकी बजाना नहीं सीखेंगे। तुम हो क्या? मतलब मतलब टीम लीड हो, मैनेजर हो, क्या हो? मेरे डेजिग्नेशन का इससे कुछ लेना देना नहीं है।
लेना देना है।
मैंने कहा ना I am just the stupid common man
Stupid common man.
right
तुम्हें डर लग रहा है गाड़ी चोरी होने का, टो होने का।
शायद।
बी स्पेसिफिक हाँ या ना?
हाँ।
तो फिर ये डर याद रखना। और ये मत सोचना कि तुम ये आम आदमी का झंडा दिखाकर बच जाओगे। तुम जो साबित करना चाह रहे हो।
मैं साबित कुछ नहीं करना चाहता। राठौर साहब, मैं सिर्फ़ आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि लोगों में गुस्सा बहुत है, उन्हें नचाना बंद कीजिए। We are using metro by force not by choice metro से घर जाने में मुझे ढाई घंटे लगे।
आपको क्या लगता है जो लोग मेट्रो से जाते हैं हमसे ज़्यादा मज़े में हैं? अरे राजीव चौक पर खड़े होकर नज़र घुमाइए, कुंभ के मेले जैसी फील आएगी। मुर्गे जैसे ट्रांसपोर्ट किया जाता है, एक के ऊपर एक। पेट अंदर न खींचो तो दरवाजे बंद नहीं होते स्टेशन पे। आपको मालूम है ऑफ़िस पहुँचने तक आधे लोगों का मोबाइल चोरी हो जाता है, हैं? मुझे लगता है कि जेब कतरों के लिए इससे ज़्यादा कन्वीनियंट ट्रांसपोर्ट आज तक नहीं बना। गलती हमारी है, हम लोग बहुत जल्दी यूज़ टू हो जाते हैं। एक किसी का मोबाइल चोरी होता है तो जेब टटोल के अपना सामान चेक कर लिया, वॉलेट चेक किया, मोबाइल चेक किया और शुक्र मनाया कि हम लोग बच गए और फिर हम लोग उस जेब कतरे को ढूँढने की बजाय मोबाइल बैग में रखना शुरू कर देते हैं। पर हमारी भी मजबूरी है ना, हमें घर पहुँचना होता है साहब। इसीलिए हम सरकार चुनते हैं कि वो मुल्क चलाए। Delhi गवर्नमेंट, केंद्र सरकार, पुलिस फोर्स, इंटेलिजेंस सक्षम है इस तरह के ट्रैफ़िक कंट्रोल के लिए, लेकिन आप कर नहीं रहे हैं, सिर्फ़ पॉलिसी बनाए जा रहे हैं। हैं? Why are you not expanding the metro network? BRT corridor बेकार है या नहीं, इसे साबित करने में आपको दस साल लग जाते हैं। आपको नहीं लगता कि ये आपकी काबिलियत पे सवाल है? ये इवन odd का नाटक बंद होना चाहिए। This whole bloody Kejriwal thinking is flawed. आपके लोग अगर सिंसियरली काम नहीं करेंगे तो हमें झाड़ू हटानी होगी। लेकिन क्या है, उससे हमारी इस ओवर हाइप डेमोक्रेसी का बैलून फट जाएगा। लेकिन क्या करें राठौर साहब, मुझे यकीन है कि जो ट्रैफ़िक चालान कटे वो सिर्फ़ एक वायलेशन पेनल्टी नहीं थी, वो एक बहुत बड़ा सवाल था। और वो सवाल ये था कि भाई हम तो तुम्हें इसी तरह लूटेंगे, तुम क्या कर लोगे? Yes, they asked us this question on a Friday, repeated it on Tuesday, I am just replying on Wednesday.
तुम्हारी ये होममेड फक ऑल लीडर्स वाली फिलोसफी गलत है, ये सही तरीका नहीं है।
हाँ जानता हूँ, लेकिन आज मैं तरीके के बारे में नहीं, नतीजे के बारे में सोच रहा हूँ।
तुम्हारा कोई जान पहचान वाला फंसा था इवन odd के चक्कर में?
क्यों मुझे उस दिन का इंतज़ार करना चाहिए जब मेरा अपना कोई बेवजह इस तरह की फालतू पॉलिसी का शिकार बने, तब आपको मेरा कदम जायज़ मालूम होगा? हाँ, मज़े लेने ही है तो सुनिए। मेरा अपना कोई फंसा था उस इवन odd में। विल्स नेवी कट पीता था, नाम नहीं जानता मैं उसका। हर रोज मिलता था सुट्टा ब्रेक में, खोखे पे सिगरेट जला के दो पफ मार के छल्ले बना के मुझे दे देता था, मैं भी उसको बदले में मेंटोस दे देता था। ऐसे बहुत सारे लोग थे, एक दूसरे को ऑफ़िस में नहीं मिलते थे, सिर्फ़ सुट्टा ब्रेक में मिलते थे। उसकी शादी से एक रोज पहले उसने इनविटेशन कार्ड देके मुझे अपनी मंगेतर की फ़ोटो दिखाई थी।
He was very happy. अगले रोज मुझे इवन नंबर कार मिल गई, मैं पहुँच गया, पर वो इवन नंबर नहीं जुगाड़ पाया। उस रात जब मैं शादी में गया तो दूल्हा पहुँचा ही नहीं था। किसी और के साथ फेरे हो रहे थे।
तो ये सब तुम उस बेचारे दूल्हे के लिए कर रहे हो।
नहीं नहीं नहीं, मैं इतना भी चमन या फुद्दू मेंटल नहीं हूँ। I always knew what KLPD is. अपनों का कटते हुए देखा है मैंने, लेकिन साहब ये एक्सेप्टेबल नहीं है। कोई पार्डन माय लैंग्वेज, लेकिन कोई पॉलिसी बनाकर मेरे लिए फैसला नहीं करेगा कि मुझे कब कार से जाना है। उन्हें फक्र है इवन odd पे, कार फ्री डे पे, सर्विस टैक्स हाइक पे, डीडीसी, अरुण जेटली, फर्जी डिग्री, नाबालिग की रिहाई पे। मुझे फक्र है खुद पे कि मैं ऐसे लोगों के बैंड बजा रहा हूँ। मैं कोई नहीं हूँ राठौर साहब, और मैं ये किसी के लिए नहीं, सिर्फ़ अपने लिए कर रहा हूँ। मैं चाहता हूँ कि अगर मेरा बच्चा कार लेके बाहर निकले तो कोई सा भी रूट ले, traffic free, signal free, Delhi में, गुड़गांव में, कहीं भी।
मैं तुम्हें समझ नहीं पा रहा हूँ।
क्योंकि मेरे रीजंस और मेरी डिमांड्स चीप सी है ना। शायद बी डेफिनेट, हाँ या ना। हाँ। वो लोग मेरे जैसे दो करोड़ को फंसाएँ, ठीक है, और मैं उन जैसे सिर्फ़ चंद की बजाऊं तो ये अजीब सा है, हैं? आपकी गलती नहीं है। आम आदमी से यही उम्मीद की जाती है। सुबह चार बजे उठो, सिर में सरसों का तेल लगाओ और रोबोट की तरह काम पे लग जाओ। अपने आप को ही देख लीजिए, जब तक आपको मालूम नहीं था कि मैं कौन हूँ, आप मुझसे डर भी रहे थे, मुझे सीरियसली भी ले रहे थे। अब मैंने आपको बता दिया कि मैं एक आम आदमी हूँ तो आपकी आवाज़ में अचानक एक कॉन्फिडेंस आ गया है। शायद आप ये भी सोच रहे होंगे कि अच्छा टेररिस्ट नहीं है, आम आदमी है, इसकी तो बचा दूँगा।
नहीं, ऐसा नहीं है।
ऐसा ना हो तो बेहतर है, क्योंकि सारी कीलें वहीं सड़क पर हैं। राठौर साहब, ये आप लोगों पर डिपेंड करता है कि आज Delhi में मास पंक्चर होगा या नहीं। अब से ठीक दस मिनट बाद बरखा दत्त अपने बॉयफ्रेंड के साथ वहाँ पहुँचने वाली हैं। उनके पीछे वेली भीड़ और एक कैमरामैन भी होगा। मुझे न्यूज़ पे कंफर्म्ड रिपोर्ट चाहिए कि इवन odd पॉलिसी को डंप कर दिया गया। अगर ऐसा होता है तो मैं आपको फ़ौरन फ़ोन करके बता दूँगा कि सारी कील कहाँ पड़ी है। और अगर ऐसा नहीं होता तो बेटा गाड़ी पंक्चर होगी तुम्हारी।
Yeah.